ताइगर श्रॉप ने जब एंट्री की तो उनकी फैंट फॉलोइंग धुआ अधार हो गई चाहे उनके लोग को आप करीना कपूर कहें या फिर लड़कियों जैसा लेकिन ताइगर की फैंट फॉलोइंग ने कोई कमी नहीं आई राम गुपाल वर्मा ने उन्हें गए कहा तो शोबाडे ने उन्हें लड़कियों जैसे कपड़े पहनने के लिए सोशल मीडिया पर ट्रोल किया लेकिन ताइगर की फिल्मे सुपर हिट रही इसके बाद उनकी डॉलर फ्लाइंग जट और मुन्ना माइकल बैक टू बैक बॉक्स आफिस पर फ्लॉप रही है ताइगर श्रॉप का करियर वापस ट्रैक पर लाने के लिए मेहनत की जा रही है उनके हाथ में फिल्हाल बागीदो, स्टूडिंट अफ दे यर दो और रेमबो रीमेके है लेकिन अब ताइगर का कहना है कि वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो की बायोपिक में काम करना चाहते है और अब उनकी अगली फिल्म बागीदो के डायरेक्टर एहमद खान और प्रोडियूसर साजिद नाडियाडवाला एक बार फिर से फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं क्यूंकि वो नहीं चाहते कि फिल्म में कुछ भी घलत हो ताइगर श्रॉफ की इस फिल्म में उनके साथ दिशापटानी है और फिल्म अप्रेल 2019 में रिलीज हो रही है इसके साथ क्लैश हो रही है कंग नारा नौत की मनी करने का ताइगर श्रॉफ ने अपने छोटे से करियर में स्टारडम की सीड़ी कितनी तेजी से चड़ी है ये आप खुद देखिए डैश Hero 15 से पहले ही famous Hero 15 से Tiger Shrop ने debut किया है लेकिन film release से पहले ही Tiger Shrop के stunts और martial arts की चर्चा हर तरफ थी कम से कम एक बात तो तो ते थी कि Tiger Shrop नाम का एक लड़का है जो एक ही काम जानता है पर वो काम उससे बेहतर शायद ही इस industry में कोई जानता है Box Office No.1 Box Office पर भी Tiger Shrop का record card शानदार रहा है उनकी पहली फिल्म से लेकर आखरी फिल्म तक वो हर फिल्म के साथ आगे बढ़े है अब ये उनकी fan following हो या फिर उनकी किसमत लेकिन Tiger Shrop Box Office पर सुपर हिट है एक सा करोड कलब तक का सफर Tiger Shrop की पहली फिल्म हीरो 25 करोड के बजट पर बनी थी लेकिन फिल्म ने बहुत तक करोड की कमाई कर सब को चौका दिया वहीं बागी में केवल Tiger के संट्स की बदोलत फिल्म ने एक सा करोड कलब में एंटरी पाली बागी का बजट 35 करोड था फ्लॉप होकर भी हिट टाइगर शॉप की आखरी फिल्म डॉलर प्लाइंग जच बॉक्स आफिस पर नहीं चली लोगों को पसंद भी नहीं आई फिर भी 35 करोड की इस फिल्म ने 56 करोड की कमाई करके मुना फाना से ही अपनी लागत तो निकाल ही ली थी रितिक से होती है तुल्ना रितिक रोशन के बाद शाहिद कपूर डांसिंग स्टार की तरह चमकने वाले थे पर ऐसा हुआ नहीं रितिक की तुल्ना वाला स्टार अगर किसी को माना गया तो वो है टाइगर श्रॉप उनके अंदर बलिवुड के डांसिंग स्टार बनने वाले सारे लक्षन है और ये बात वो अपनी फिल्मों और सिंगल गानों से साबित कर चुके हैं मुन्ना माइकल से लगनी थी महर टाइगर श्रॉप की फिल्म मुन्ना माइकल में टाइगर माइकल जैक्सन को ट्रिब्यूट दे रहे हैं और इस फिल्म के पोस्टर से ही लोगों ने उन्हें पास कर दिया था माना जा रहा था कि जिसने भी फिल्म के पार्ट्स देखे हैं उसने ये कह दिया है कि फिल्म से टाइगर श्रॉप अपना जंडा गार देंगे हाला कि फिल्म अच्छी नहीं है पर टाइगर को किसी ने बुरा नहीं कहा अच्छे एक्टर नहीं और ये मानते हैं टाइगर श्रॉप कई बार मान चुके हैं कि वो एक अच्छे एक्टर नहीं है और इसलिए वो अपनी एक्टिंग स्किल पर काम करना चाहते हैं अब इस पर कितनी मेहनत होगी और वो मेहनत काम आईगी या नहीं पता नहीं लेकिन टाइगर श्रॉफ शायद सलमान के अलावा वो एकलोते स्टार होंगे जो बिना एक्टिंग जाने स्टारडम की राह पर है बेस्ट अक्षन हीरो अब टाइगर एक तिंग भले ही ना कर पाते हों लेकिन इस बात में कोई दो राय नहीं है कि वो इस समय बॉलिवुड में एक्षन के लिए बेस्ट इनसान है हाला कि अभी तक उन्होंने जितना एक्षन दिखाया है वो शायद उनके टाइलेंट का एक परसेंट है लेकिन इसके बावजूद टाइगर बिजनेस में बेस्ट है उनकी जेनरेशन का कोई एक्टर उनके आसपास कही नहीं फटकता कमतर एक्टर लेकिन बेस्ट एक्षन स्टार रेम्बो रीमेक पर सलमान खान से लेकर रितिक रोशन की नजर थी लेकिन फिल्म टाइगर के हाथ आई इसका मतलब साफ है कि एक्षन अवतार की बेस्ट चॉइस टाइगर श्रॉप है और इस फिल्म से वो एक्षन किंग बनने को तयार है अगले सुपर स्टार का स्वागत करिए तो बस अब टाइगर श्रॉप अपनी स्टार डम पाने से एक ही कदम दूर है और इस फिल्म के साथ बॉलिवूड को उसका एक्षन की एंग मिल जाएगा वहीं सबसे ज्यादा अच्छी बात ये है कि रेंबो पूरी सीरीज है ऐसे में अगर टाइगर पर पूरी सीरीज फ्लान कर ली जाती है तो उन्हें बॉलिवूड में कोई टक कर नहीं दे पाएगा